याद रखना, सौ सुनार की होती है, एक लोहार की होती है। सबकी आती है, लेकिन हमारी आती है।
सबकी आती है लेकिन हमारी आंधी है, सौ सोनार की एक लोहार की। दोस्तों शाहरुख खान की नेक्स्ट मूवी यानी कि King का अनाउंसमेंट दोस्तों शाहरुख खान ने आखिर दोस्तों कल कर ही दिया। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका SRK की King मूवी के एक और ज़बरदस्त एपिसोड में। जैसे कि गाइस आप लोगों को पता ही होगा कि कल शाहरुख खान का था 59वां बर्थडे, यानी कि गाइस शाहरुख खान ऑलमोस्ट 59 साल के दोस्तों हो गए हैं और उनके इस बर्थडे को स्पेशल करने उनके फैंस ने दोस्तों क्या कुछ नहीं किया। इवन कल रात के 12 बजे से ही दोस्तों काफ़ी ट्रेंड दोस्तों हुआ। इवन कह सकते हैं कि कल पूरा दिन ट्रेंड दोस्तों चलता रहा, happy birthday Shahrukh Khan, king Khan, Badshah, ये वो। तो गाइस यहाँ पे फैंस ने जी जान से शाहरुख खान के बर्थडे के दिन को स्पेशल बनाने की कोशिश की, लेकिन यहाँ पे एक डिसअपॉइंटमेंट लोगों को दोस्तों हाथ लगा कि यार आया नहीं, अनाउंसमेंट नहीं आया। ये आखिर शाहरुख खान ने बर्थडे के दिन अपने फैंस को वो रिटर्न गिफ्ट नहीं दिया जिस तरीके से हमें मिला था भाई साहब यहाँ पे उनके प्रीवियस बर्थडे में या फिर उससे प्रीवियस बर्थडे में। तो गाइज इस बार शाहरुख खान ने कह सकते हैं कि ऐसा कोई वीडियो अनाउंसमेंट तो नहीं दिया, लेकिन खुद साक्षात सामने आके उन्होंने कई बातें King मूवी से रिलेटेड दोस्तों बोल दी है। तो आखिर क्या कुछ गाइज यहाँ पे शाहरुख खान ने राज खोला और अब उनकी मूवी दोस्तों कब आएगी, इन सब चीज़ों के ऊपर हम लोग बात करेंगे। तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। जैसे कि गाइज आप लोगों को पता होगा कि शाहरुख खान की तीन मूवी एक साल में आई और तीनों मूवी ने बॉक्स ऑफिस में मचाई तबाही, यानी कि कुछ 2700 करोड़ रुपए हाथ लगे थे भाई साहब 2023 में। और शाहरुख खान ये बात जान चुके हैं कि ऑडियंस को थिएटर तक बुलाना है तो ऑडियंस के टाइप की मूवी बनानी है। ठीक है, फैंस हैं वो तो आ जाएंगे, लेकिन हमें और ज़्यादा ऑडियंस चाहिए जो कि उनको larger than life cinematic experience, कोई ख़तरनाक से गाइस एक्शन मूवीज़ अगर दिखाएं तभी वो लोग अट्रैक्ट होंगे। तो इसमें टाइम लगेगा। तो यहाँ ज़्यादा यानी कि ज़्यादा क्वांटिटी वाली मूवी करने से अच्छा है कि क्वालिटी वाली मूवी करो। और यही चीज़ गाइज हम लोग और भी बड़े बड़े सुपरस्टार को सलाह देंगे। आ, देखो भाई, अब रणबीर कपूर भी खान्स के या गाइस खान्स के कैटेगरी, खान्स के जो गाइज यहाँ पे आ, उनके नक्शे कदम पे चल रहे हैं, आ, और यहाँ पे ऋतिक रोशन ने भी दोस्तों वो चीज़ें अपना ली हैं और यहाँ पे और भी स्टार्स हैं जो ये चीज़ें अपना रहे हैं। इससे भले ही फैंस को थोड़ा इंतज़ार करना पड़ता है, लेकिन जब चीज़ मिलता है तो बवाल मिलता है। तो यहाँ पे हम लोग दोस्तों सलाह देंगे अजय देवगन, अक्षय कुमार, इवन दोस्तों और भी स्टार जो जो कि क्वांटिटी के वजह से क्वालिटी को मार रहे हैं। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे ज़्यादा मूवी ना करने के बजाय कम मूवी करो, लेकिन जब मूवी करो तो बवाल करो। तो गाइज यहाँ पे शाहरुख खान ने भले ही अपनी मूवी की यानी कि किंग मूवी की अनाउंसमेंट नहीं की, लेकिन यहाँ इवेंट में आके SRK डे जो गाइस जो गाइस यहाँ पे वो करते थे ना ट्विटर में बैठ के आस्क ट्विटर, वही चीज़ उन्होंने दोस्तों कल किया और फैंस से मतलब गाइस गाइस यहाँ पे आमने सामने बात किया और फैंस भी दोस्तों एक्साइटेड थे। काफ़ी सारे लोग बोल रहे थे कि भाई क्यों नहीं किया अनाउंसमेंट आपने क्यों, तो गाइस यहाँ पे शाहरुख खान ने खुद बोला यहाँ पे सीधे तौर पे कि सौ सोनार की एक लोहार की, सबकी आती है और मेरी आती है। आंधी बोलते तो ज़्यादा अच्छा लगता, लेकिन गाइस यहाँ पे कहने की बात यह है कि ये बात तय है किंग मूवी जब भी आएगी बॉक्स ऑफिस में तबाही मचाएगी। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे दोस्तों लेटेस्ट रिपोर्ट्स की माने, ये बताया जा रहा है कि किंग मूवी जो 2026 के ईद में आने वाली थी, हालांकि ये अनाउंसमेंट ऑल ऑलमोस्ट रूमर्स की तरफ से दोस्तों हो गया है। कई क्रिटिक्स ने ये बात कह दिया था कि King 2026 के ईद में रिलीज़ होगी और जो love and war Sanjay Leela Bhansali की मूवी के साथ टकराएगी। देखो भाई साहब, मुझे नहीं लगता कि गाइस शाहरुख खान को किसी फेस्टिवल की ज़रूरत है, मुझे नहीं लगता गाइस शाहरुख खान अगर क्लैश करेंगे सिर्फ और सिर्फ छुट्टी के लिए तो गाइस ये गलत होगा। आप लोगों ने देखा कि अभी कैसे सिंघम अगेन और भूल भुलैया पार्ट थ्री ने क्लैश किया, काफ़ी मन मुटाव भी हो गया फैंस के बीच, स्टार्स के बीच, कई चीज़ें गाइस यहाँ पे हो गई, बहुत वर्स्ट चीज़ें हो जाती हैं। शाहरुख खान ने डंकी वर्सेस सलार के वक्त देख लिया है, तो गाइस वो क्लैश नहीं होगा। अभी खबरें आ रही है कि दोस्तों ज़रा गौर से सुनिएगा, खबरें आ रही है कि 2026 में नहीं 2025 में ही आपको किंग खान आते हुए दिखाई दे सकते हैं। जी हाँ गाइस, 2025 के में भी शायद क्रिसमस दोस्तों ये लोग टारगेट कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप लोग ईद और क्रिसमस में देखो तो ज़्यादा समय का फासला नहीं है। मतलब अगर आप लोग यहाँ पे देखो कि पिछले बार ईद, अगले बार ईद कब होगी, तो भाई साहब मिड मार्च, जी हाँ गाइस मिड मार्च, जनवरी, फरवरी, मार्च, तो गाइस यहाँ पे बस दो ढाई महीने का अंतर है। तो ऐसे में दो ढाई महीने पहले ही अगर शाहरुख खान आ जाए तो कैसा रहेगा। तो गाइस ये कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं। और कल शाहरुख खान ने दोस्तों भले ही अनाउंसमेंट नहीं किया किंग मूवी का, लेकिन ये बात उन्होंने कह दिया है कि आपको मैं जो सिनेमेटिक एक्सपीरियंस देने वाला हूँ, जिस तरीके की किंग मूवी के अंदर एक्शन होने वाली है वो अनफॉरगेटेबल होगा। गाइज यहाँ पे वो आ, मतलब नेक्स्ट लेवल की चीज़ें होंगे। भले ही सुजॉय घोष ने ऐसी कोई बड़ी एक्शनदार दोस्तों मूवी नहीं बनाई है, आ, उनकी मूवी में सस्पेंस थ्रिल का जो गाइज चीज़ें हैं वो ज़्यादा होता है। वो छोटे बजट की मूवीज़ बनाते हैं, लाइक कहानी हो गई, बदला मूवी थी उनकी, उनके ऊपर यकीन है उनको। तो गाइज यहाँ पे कह सकते हैं कि सिद्धार्थ आनंद, ममता आनंद पैसा लगा रही हैं, शाहरुख खान के भी दोस्तों पैसे लग रहे हैं, पैसा काफ़ी अच्छा लग रहा है इसमें। आ, लेकिन जो सुजॉय घोष का दोस्तों जो राइटिंग है उसके ऊपर शाहरुख खान का दोस्तों काफ़ी बिलीव है। कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि यार सुजॉय घोष इतनी बड़ी एक्शनदार मूवी कैसे बना सकते हैं, इसके लिए तो सिद्धार्थ आनंद, एटली कुमार जैसी जो डायरेक्टर हैं उनकी ज़रूरत पड़ती, लेकिन नहीं, तो गाइस यहाँ पे अंडरवर्ल्ड, एक अंडरवर्ल्ड डॉन की दोस्तों ये कहानी होती हुई दिखाई देगी, जो एक लड़की यानी कि शाहरुख खान खुद अपनी बेटी के साथ दोस्तों काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो देखते हैं कि इस बार क्या कुछ हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि शाहरुख खान ने तो ये साफ कह दिया है सौ सुनार की तो एक लोहार की। तो गाइस यहाँ पे ये लोहार आखिर किस तरीके का हमला करेगा ये देखने वाली बात होगी। लेकिन इतना ज़रूर है कि शाहरुख खान की दोस्तों ये जो मूवी है किंग मूवी, इसका अनाउंसमेंट हो गया है। शाहरुख खान ने खुद कहा है कि मेरी जो नेक्स्ट मूवी है King, जी गाइस अक्सर ही वो कहते हुए आए हैं और कल भी दोस्तों उन्होंने कहा कि मैंने अनाउंसमेंट नहीं किया, लेकिन आप लोग ये कह सकते हो कि जो पेशेंट होता है वो सबसे बड़ा हथियार होता है। तो गाइस यहाँ पे सब्र कीजिए, आप भी सब्र कीजिए, मैं भी कर रहा हूँ, इंशाअल्लाह ज़रूर कुछ ख़तरनाक चीज़ें आएंगी। तो गाइस यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि King मूवी का शाहरुख खान ने ऑन स्टेज अनाउंसमेंट किया, लेकिन वीडियो अनाउंसमेंट नहीं किया। क्यों करें भाई, मतलब यहाँ पे जब जो चीज़ें अनाउंसमेंट करें, अब मान के चलो कि जल्दबाजी में ये लोग King का अनाउंसमेंट कर दे, मान के चलो, जबकि वो मूवी के फुटेज मतलब उस अनाउंसमेंट में नहीं होगा, लेकिन जल्दबाजी की वजह से वो चीज़ें सामने नहीं आ पाएगी जो वो चाहते हैं, यानी कि जो ज़बरदस्त खतरनाक, क्योंकि अभी के ज़माने में लोगों को नेगेटिविटी करने का बहाना चाहिए। तो गाइज़ अगर वो चीज़ें अच्छी नहीं लगी तो यहाँ पे अभी से ही नेगेटिविटी हो जाएगी। तो ये लोग कुछ शूट करेंगे, उसके बाद दोस्तों आपको चीज़ें दिखाएंगे। तो यहाँ पे कल वीडियो अनाउंसमेंट नहीं हुआ, लेकिन शाहरुख खान ने SRK डे, जो कि गाइज़ एक बड़ा इवेंट था, उसमें कई राजें खोली हैं। तो मैं भी इंतज़ार कर रहा था यार, शाहरुख खान ने बर्थडे में रिटर्न गिफ्ट नहीं दिया, लेकिन ये तो साक्षात फैंस के सामने आके खड़े हो गए। कुछ को बोल रहे हैं कि मैं वहाँ आऊँगा, एक लेडी, मेरे ख्याल से नाम अनीता था उनका, उन्होंने बोला कि आप बेंगलुरु आए, तो वो कहते हैं कि मेरा हाफ हाउस है भाई, वो मैं मतलब आ, सब वहाँ का चप्पा चप्पा देख चुका हूँ, देख रखा हूँ। तो कहीं ना कहीं गाइस शाहरुख खान ने जो आज SRK में किया था वो कल सामने साक्षात बैठ के किया है, तो ये इससे बड़ा दिन क्या हो सकता है फैंस के लिए। तो King मूवी का गाइज आप लोग कह सकते हो कि ना अनाउंसमेंट हो गया है, लेकिन इसको आप लोग कह सकते हो कि एक वीडियो अनाउंसमेंट वाला जो गाइज चीज़ था वो नहीं हुआ, लेकिन कोई बात नहीं, मेहनत चल रही है। 2025 के अगर लास्ट में आ जाए तो मज़ा आ जाए। तो गाइज यहाँ पे इस बार King खान करेंगे आर पार। बताओ क्या है आपका कहना, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।